नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Livfast कंपनी की सोलर बैटरियों के प्राइस के बारे में और बात करेंगे कि कौन सी बैटरी का उपयोग आप कहाँ पर कर सकते हैं। Livfast कंपनी की सोलर बैटरियां मैंने खरीदी हैं और चार बैटरियां खरीदी हैं और Livfast कंपनी का ही सोलर PCU भी खरीदा है, जिसके बारे में पहले मैंने वीडियो में आपको बताया है और पूरे सेटअप की कीमत वगैरह के बारे में बताया है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आज की इस वीडियो में हम जो इनकी बैटरी है सभी बैटरियों के बारे में बताएंगे और सभी की प्राइस भी बताएंगे। Livfast कंपनी के अंदर आपको 40 ए एच, पिचहत्तर ए एच, सौ ए एच और एक सौ पैंसठ ए एच, एक सौ अस्सी ए एच और दो सौ ए एच तक की बैटरियाँ देखने को मिलती है। इनमें से एक सौ पैंसठ ए एच की जो बैटरी है वो हमने खरीदी है और कुछ ऐसा डिज़ाइन आपको इसका देखने को मिलता है। ऑलमोस्ट सभी बैटरियों का डिज़ाइन वो सेम ही रहता है, सिर्फ साइज़ का फ़र्क हो जाता है। जो छोटी बैटरी है उसका साइज़ छोटा हो जाता है और जो बड़ी बैटरी है उसका थोड़ा बड़ा साइज हो जाता है। तो यहाँ पे जो सबसे पहली बैटरी है 40 ए एच की बैटरी, जिसका उपयोग आप छोटे solar charge controllers के ऊपर लगाकर अपनी मोबाइल की बैटरी वगैरह चार्ज कर सकते हैं। एलईडी बल्ब वगैरह जो होते हैं, डीसी एलईडी बल्ब वगैरह है वो जला सकते हैं और डीसी फ़ैन वगैरह भी चला सकते हैं। और ये बैटरी जो है वो तीन साल की वारंटी के साथ में आती है और ये आपको मिलेगी लगभग तीन से पाँच हज़ार रुपये के बीच में आपको ये मिल जाएगी। जो मैं आपको यहाँ पे रेंज बता रहा हूँ इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि अलग-अलग जो सेलर हैं वो अपने हिसाब से प्राइस ले लेते हैं। जो हमने बैटरी खरीदी है उसका प्राइस मैंने पहले वीडियोज़ में आपको बताया है और आगे और आगे भी आपको मैं बताऊंगा और उसमें प्राइस का जो डिफरेंस है वो आपको बताऊंगा कि कितना आपको डिफरेंस मार्केट के अंदर देखने को मिलता है। इसीलिए यहाँ पे एक प्राइस रेंज के अंदर आपको प्राइस बताया जाएगा। तो यहाँ पे चालीस ए एच की जो बैटरी है वो आपको तीन से पाँच हज़ार रुपये के अंदर मिल जाती है। और इससे अगली जो बैटरी है पचहत्तर ए एच की बैटरी, इसका इस्तेमाल आप छोटे इन्वर्टर जो होते हैं पाँच सौ वी ए या साढ़े सात सौ वी ए के इन्वर्टर के ऊपर आप कर सकते हैं। और या आपको कम बैकअप के लिए बैटरी चाहिए तो भी आप पचहत्तर ए एच की जो बैटरी है उसका उपयोग कर सकते हैं। ये बैटरी भी तीन साल की वारंटी के साथ में आती है और ये फुल रिप्लेसमेंट वारंटी होगी। और इनकी एक ही बैटरी है जिसके ऊपर आपको प्रो राटा वारंटी मिलती है। प्रो राटा वारंटी क्या होती है, कैसे काम करती है, इसके बारे में एक डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, वो आप देख सकते हैं। उसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। तो यहाँ पे पचहत्तर एच की जो बैटरी है ये आपको पाँच से आठ हज़ार रुपये के अंदर मिल जाती है और इसका उपयोग आप इन्वर्टर के ऊपर भी कर सकते हैं और जो डीसी फ़ैन वगैरह है, लाइट, डीसी लाइट वगैरह है, उनके ऊपर भी कर सकते हैं। और इनकी जो अगली बैटरी है वो है सौ ए एच। जो सौ एच की बैटरी होती है वो ज़्यादातर इन्वर्टर के ऊपर ही उपयोग की जाती है क्योंकि सौ एच की जो बैटरी है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है। और ये बैटरी आपको पाँच साल की वारंटी के साथ में मिलती है और ये वारंटी भी फुल रिप्लेसमेंट वारंटी होगी। ये बैटरी आपको मिलेगी लगभग आठ हज़ार रुपये से लेकर बारह हज़ार रुपये तक में। और ये जो डिफरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा आपको लग रहा है, लेकिन कहीं कहीं पर अगर हम स्टेट की बात करें, हरियाणा में अगर आप खरीदेंगे तो क्या पता आपको नौ हज़ार रुपये मिल जाए और अगर आप मान लीजिए राजस्थान में ख़रीदेंगे तो क्या आपको क्या पता आपको ग्यारह हज़ार रुपये मिले। तो ऐसा डिफरेंस आपको अलग अलग जगह पर देखने को मिलता है। तो एक आठ हज़ार रुपये से लेकर और बारह हज़ार रुपये के बीच में आपको ये बैटरी मिल जाएगी। और इनकी जो अगली बैटरी है डेढ़ सौ एच की, जो कि सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज होती है इन्वर्टर के ऊपर, और यही बैटरी सबसे ज़्यादा सेल भी होती है। और ये भी पाँच साल की वारंटी के साथ में आती है और ये आपको मिलेगी लगभग दस हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में। और ये आपको अलग अलग जगह पर अगर आप देखेंगे तो जो प्राइस का डिफरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। ऑनलाइन अगर आप इसे खरीदेंगे तो ये आपको पंद्रह हज़ार रुपये तक में मिलेगी, लेकिन लोकल मार्केट में अगर आप खरीदने जाओगे तो क्या पता वहाँ पे आपको ये दस हज़ार रुपये में भी मिल जाए। और इस इनकी जो नेक्स्ट बैटरी है वो है एक सौ पैंसठ एच की, जो कि हमने खरीदी है, चार बैटरियाँ खरीदी है, पाँच साल की वारंटी के साथ में आती है। और इसकी जो प्राइस रेंज है वो दस हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये ही है, लेकिन अलग अलग मार्केट में आपको अलग अलग प्राइस के अंदर देखने को मिल सकती है। हालांकि पंद्रह हज़ार से महंगी भी आपको मिल सकती है, लेकिन जो हमने ये खरीदी है हरियाणा के अंदर आपको ये मिल जाएगी पंद्रह हज़ार से कम रुपये में ही। और जो हमने ये खरीदी है, ये खरीदी है साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये में और पाँच साल की वारंटी के साथ में। और इसके बारे में मैंने जो पहले हमने वीडियो बनाई थी माई सेटअप के बारे में, वो आप वीडियो देख सकते हैं, उसके अंदर आपको बिल वगैरह भी दिखाया गया है। और ये बैटरी अगर आपको कहीं से ज़्यादा कॉस्टली मिलती है तो आप इनके डायरेक्ट जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं उनसे बात करके इनसे सस्ती परचेज कर सकते हैं। लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये से अगर ये आपको कॉस्टली मिलती है तो आप इसे मत खरीदिए। और इसका इस्तेमाल भी सोलर PCU के ऊपर ही किया जाता है। और ये जो सभी बैटरियां हैं वो सी टेन रेटिंग की है, तो आपको पूछने की जरूरत नहीं है कि कौन सी रेटिंग के साथ में यह आती है। और इनकी जो अगली बैटरी है वो है एक सौ अस्सी एच की बैटरी, जो कि आपको मिलेगी पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये के बीच में। और ये भी पाँच साल की वारंटी के साथ में आती है। और इन इसके अंदर आपको तीन साल की फुल रिप्लेसमेंट वारंटी मिलती है। और जो सैंतीस मंथ से लेकर साठ मंथ तक की जो वारंटी है वो प्रो राटा वारंटी होती है। और इनकी यही एक बैटरी है जिसके ऊपर आपको प्रो राटा वारंटी मिलती है। तो इसकी बजाय मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप इसकी बजाय या तो दो सौ एच की बैटरी खरीदिए या एक सौ पैंसठ एच की बैटरी खरीदिए। और अगर आपका बजट अच्छा है तो दो सौ एच वाली बैटरी ही खरीद लीजिए, जिसमें आपको बैटरी बैकअप भी अच्छा मिल जाएगा। और इनकी जो नेक्स्ट बैटरी है वो है दो सौ एच की, और ये भी आपको पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर मिल जाएगी। और इसके अंदर आपको पाँच साल की फुल रिप्लेसमेंट वारंटी मिलेगी। तो यहाँ पे अगर आप खरीदना चाहते हैं तो दो सौ एच की बैटरी ही खरीद लीजिए, क्योंकि इसकी जो वारंटी है वो पाँच साल की है, तो आपको पाँच साल तक कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे तो जो सोलर बैटरियाँ होती हैं उनकी जो लाइफ होती है वो दस से पंद्रह साल होती है। ये डिपेंड करता है कि आप उसे कितना मेंटेन करके रखते हैं। और इन बैटरियों के अंदर आपको काफ़ी खास फीचर भी देखने को मिलते हैं जो कि आपको डिस्प्ले पर दिखाए गए हैं। और इसमें जो सबसे बढ़िया फीचर यही है कि ये अल्ट्रा लो मेंटेनेंस बैटरी है, जिसमें आपको आठ से दस महीने में ही पानी डालना पड़ता है। हालांकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही आती है कि लोग भूल जाते हैं पानी डालना, जिसके कारण जो बैटरियाँ वो जल्दी ख़राब हो जाती है। तो इस बैटरी के अंदर आपको आठ से दस महीने में ही पानी डालना पड़ता है। और जो बैटरियों के अराउंड जो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर है वो आप कम से कम रखिए, ताकि इनकी जो लाइफ है वो अच्छी बनी रहे और इनका जो पानी है वो जल्दी ख़त्म ना हो। और सबसे बड़ा कारण यही होता है कि बैटरियाँ जो होती हैं वो वैसे चार्जिंग के समय तो गर्म होती हैं, लेकिन उसके जो बाहर का इन्वायरमेंट अगर वो भी गर्म है तो इसके कारण उसका जो पानी है वो जल्दी ख़त्म हो जाता है। इसीलिए आप जो बैटरी है उनकी जो मेंटेनेंस है वो ज़्यादा अच्छे से करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छी लाइफ उनकी देखने को मिलेगी। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।